हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT ZONE में। विजन मंथली मैगजीन से हम लोग पीटी के करंट अफेयर्स को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं और इसमें कौन-कौन से महीने का ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। नवंबर हो गया है, अक्टूबर हो गया है, इस वीडियो में हम September महीने का डिस्कस करते हैं। pdf भी Telegram ग्रुप पे अपलोड किया जाता है, तो इसको आप छोड़ना मत। नवंबर देख लेना, अक्टूबर देख लेना, ये है September का वीडियो। हम पीछे पीछे चल रहे हैं, बहुत सारा prelims एग्जाम आने वाला है, इसके लिए हम लोग इसको कवर कर रहे हैं। तो क्योंकि आप लोग मैगजीन तो करते ही हो, ईयरली वाला मैगजीन करते हो, साथ में आप मंथली वाला भी prelims रिलेटेड कर लो तो आपका कुछ भी नहीं छूटेगा। तो इसीलिए इम्पोर्टेंट होता है, कोई भी डाउट हो, कुछ भी आपको बताना हो, कुछ भी फीडबैक देना, देना हो तो इस नंबर पे आप लोग मैसेज जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले पॉलिटी रिलेटेड करंट अफेयर्स है, उसके बाद I R काफ़ी पिक्चर हम लोग डाले हैं, मैप डाले हैं, स्कीम वगैरह से रिलेटेड बात है। उसके अलावे एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी हो गया, सब इसमें हम डिस्कस करने वाले। सोसाइटी से रिलेटेड, सोसाइटी से related scheme, science and technology, culture, सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला, इसमें याद क्या करना है, क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन एक्ट 2022 में बदलाव किया गया है। तो इसमें याद रखना है कि भाई क्रिमिनल प्रोसीजर से रिलेटेड जो एक्ट था उसमें अमेंडमेंट करने की बात इवन मलिमथ कमेटी और लॉ कमीशन दोनों ने किया था। तो ये याद रखना है कि कौन से मलिमथ कमेटी किससे रिलेटेड है, तो क्रिमिनल प्रोसीजर एक्ट जो है उसमें रिपील से रिलेटेड। उसके बाद नेक्स्ट है national crime record bureau NCRB ने एक डेटा रिलीज किया है। किसका डेटा है? Prison statistics in India report. Simple पूछा गया है, prison statistics in India report कौन निकाला है? National crime record bureau. National crime record bureau के बारे में बताया तो ये 1986 में बना था। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का ये रिपोजिटरी है। किसका रिपोजिटरी? क्राइम और क्राइम से रिलेटेड डेटा सबको रिपोजिट करके रखता है। Criminal crime and criminal tracking network system है, नेटवर्क एंड सिस्टम को ये कंट्रोल करता है। बहुत सारे रिपोर्ट निकालती है एनसीआरबी। एक है national database of sexual offender, उसके बाद एक्सीडेंटल डेथ और सुसाइड इन इंडिया, उसके बाद क्राइम इन इंडिया, ये सारे रिपोर्ट ये निकालता है। तो पॉलिटी से रिलेटेड हमने कई सारे चीज़ डिस्कस कर लिए, एनसीआरबी से रिलेटेड हमने इंफॉर्मेशन डिस्कस कर लिए। उसके बाद प्रिजन या पर्सन जो डिटेन होता है वो किस सब्जेक्ट में आता है? वो स्टेट सब्जेक्ट में आता है। पुलिस किस सब्जेक्ट में आता है? स्टेट सब्जेक्ट में आता है। उसके बाद रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951, इसके अंदर एक सेक्शन है, सेक्शन 29 ए, इसमें पॉलिटिकल पार्टी के रजिस्ट्रेशन की बात की गई है। सिंपल पूछेगा पॉलिटिकल पार्टी का रजिस्ट्रेशन किस सेक्शन में दिया है, सेक्शन 29 ए। उसके अलावा ये समझ लो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास ये पावर नहीं होता कि वो पॉलिटिकल पार्टी को रेगुलेट करे, कि इंटरनल डेमोक्रेसी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर लाए। पॉलिटिकल पार्टी के अंदर उनका कोई, आ, कोई उनका हक नहीं होता, मतलब कोई उनके पास पावर नहीं होता है। उसके अलावा एक और चीज़ याद रखना, पॉलिटिकल पार्टी के, के वर्किंग में ट्रांसपेरेंसी आए, इसलिए कई सारे कमेटी ने काम किया इस पे, कई सारे कमेटी ने अपने रिकमेंडेशन दिए, ये याद रखना। Dinesh Goswami committee, Tarkunde committee, Indrajit Gupta committee. Dinesh Goswami committee, Tarkunde committee, Indrajit Gupta committee, ये सब किस बारे में बात की है? ट्रांसपेरेंसन, ट्रांसपेरेंसी इन पॉलिटिकल पार्टी। उसके बाद एक और हमने देख लिया ऑलरेडी, मलिमत कमेटी। उसके बाद सीएसआर, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये समझ लीजिए, ये जो, जो भी इसमें बदलाव वगैरह होता है ना, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स करती है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स याद रखिएगा। मतलब नोटिफिकेशन इशू मिनिस्ट्री और पूरा करता तो पूरा गवर्नमेंट है। इसके सेक्शन में कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 135 में लिखा है कि जो पिछले तीन साल का जो प्रॉफिट होगा ना, उसका दो परसेंट कंपनी को खर्चा करना है सी एस आर फंड में, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो भाई सब कंपनी को नहीं, सब कंपनी को नहीं, जो बहुत जिसका टर्नओवर होता है वो, जिसका नेटवर्थ 500 करोड़ से ज़्यादा होता है, टर्नओवर हज़ार करोड़ से ज़्यादा होता है, नेट प्रॉफिट पाँच करोड़ से ज़्यादा होता है, याद रखिएगा। और कोई फॉरेन की कंपनी है ना, उसका ब्रांच है और वो भी इस क्राइटेरिया को मेंटेन करे तो उसको भी देना पड़ेगा। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच क्या होता है, पहले तो समझो इसमें पाँच से ज़्यादा जजेस होते हैं। अगर कोई सिग्निफिकेंट लीगल डिस्प्यूट होता है जिससे क्या होता है, संविधान के प्रोविजन का इंटरप्रेट करना जरूरी है, उसमें बदलाव लाना जरूरी है, तो इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठती है, ठीक है ना। और यहाँ पे लिखा हुआ है 145 सब क्लॉज तीन में इसके बाद परमिट दिया हुआ है, ठीक है। चाइल्ड वेलफेयर कमेटी ये स्टैब्लिश किया गया है under juvenile justice act for children in need and care of protection. तो चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के बारे में थोड़ा याद रखिएगा। चलिए अब इंटरनेशनल रिलेशनशिप से है सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया जीसीसी का पार्ट है और जी ट्वेंटी का पार्ट है, याद रखिए, क्योंकि जी ट्वेंटी का मीटिंग होने वाला अभी।
एक्सरसाइज हुआ है इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच, एक नेवल एक्सरसाइज, याद रखिए नेवल एक्सरसाइज, अल मोहम्मद, मोहम्मद अल हिंदी, ये इंपॉर्टेंट है और ये 2021 में हुआ पहली बार। एमओयू हुआ है, पहला गल्फ कंट्री है जिसका एमओयू हुआ भारत के साथ, किस फील्ड पे? योगा में, फर्स्ट गल्फ कंट्री है, ये याद रखना। सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया के एक तरफ, सऊदी अरेबिया अगर लोकेशन माने ये है तो एक तरफ है पर्शियन गल्फ और एक तरफ है रेड सी, याद रखिए Red Sea, Persian Gulf. Persian Gulf और गल्फ ऑफ ओमान के बीच जो स्ट्रेट है उस स्ट्रेट का नाम है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज, और रेड सी और गल्फ ऑफ एडन के बीच जो स्ट्रेट है उसका नाम है बाब अल मंड मंडेब, मंडेब, ये याद रखना है आपको, ठीक है ना। सऊदी अरेबिया इराक से जॉर्डन वगैरह सबसे बॉर्डर बनाता है, याद रखना है। चलिए बांग्लादेश के साथ है क्या रिलेशन है? एमओयू किया है रिवर वाटर शेयरिंग में, क्या तीस्ता वाटर? नहीं, इतना जल्दी तीस्ता वाटर सॉल्व नहीं होना है। कुशियारा रिवर, कुशियारा रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है? बराक रिवर की ट्रिब्यूटरी, याद रखिए बराक रिवर की ट्रिब्यूटरी है। मतलब है फेनी ब्रिज, ये त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच, याद रखिएगा। कई सारा ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें इंडिया और बांग्लादेश दोनों है। सार्क, ठीक है ना, 1985 में बना था, अभी डिसफंक्शनल है। BIMSTEC, Bay of Bengal multi sectoral technical and economic corporation, I A R A R C, Indian Ocean Rim Association for Regional Cooperation, और एक है बी बी आई एन, ये व्हीकल एग्रीमेंट के लिए है, मोटर व्हीकल एग्रीमेंट के लिए बांग्लादेश, भूटान, इंडिया और नेपाल के बीच। नेक्स्ट है S E O, Shanghai Corporation of India, Shanghai Corporation of India twenty second meeting हुआ हेड ऑफ स्टेट का, कहाँ पे? समरकंद में, और समरकंद डिक्लेरेशन साइन हुआ इसका उज्बेकिस्तान। 2023 में इंडिया में होने वाला है, हम सबको पता है। वाराणसी को क्या चुना गया है? SCO tourism and cultural capital 2022-23 के लिए, और ईरान को परमानेंट मेंबर एक्सेप्ट कर लिया गया है। ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? रसिया और चाइनीज, ठीक है। ईस्ट इकोनॉमिक फोरम की बात करते हैं, ईस्ट इकोनॉमिक फोरम ये कहाँ पे? यहाँ पे व्लादिवोस्तोक आपको जगह दिखेगा, यहाँ पे है व्लादिवोस्तोक, हम्म, ये है व्लादिवोस्तोक, ठीक है ना। सी ऑफ जापान के बिल्कुल पास है, याद रखिए। सेवेंथ मतलब ईस्ट इकोनॉमिक समिट हुआ सेवेंथ, ये वर्चुअल हुआ, याद रखिएगा। उसके बाद regional cooperation for disaster risk management in Indo Pacific हुआ, याद रख नहीं रखना है ज़्यादा, लेकिन कुछ डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड जो कुछ कदम उठाए गए हैं उस कदम से रिलेटेड हम लोग कुछ करंट अफेयर्स डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है।
और एक चीज, ये किया किसने? ये किया क्वाड ने, याद रखना। क्वाड में चार मेंबर कौन कौन है आपको पता होना चाहिए, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान, यूएसए। और एक है आई टू यू टू, ये भी याद रखना इन चार में कौन है। एक है ऑकस, ऑकस में कौन है? ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस, ठीक है। एक और देखिए, humanitarian assistance and disaster relief agreement, ये हुआ टोक्यो 2022 में, ठीक है ना। ये किसने किया? क्वाड लीडर्स ने किया। उसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्लोबल, अ, डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के लिए एक ग्लोबल फ्रेमवर्क है जिसका नाम है सेंडाई फ्रेमवर्क, ठीक है ना। ये जापान में हुआ था। Climate and ocean support programme at Pacific, ये ऑस्ट्रेलिया के द्वारा लिया गया था। Asia Pacific climate change adaptation information programme, ये जापान के द्वारा। और NASA S E R V I R by U S A to provide satellite and geospatial information for developing country. देख लो, ये सारा डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट का प्रोग्राम है। इसमें जो क्वाड के कंट्रीज का जो इनिशिएटिव है पहले से, उसके बारे में जिक्र किया गया है। एक देखो, ये याद रखना, finance, financial intermediary fund, financial intermediary fund F I F, ये किसके द्वारा होस्ट किया गया? वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक के द्वारा, और डब्ल्यू एच ओ का सपोर्ट है, world bank plus W H O. Financial intermediary fund ये होस्ट किया गया वर्ल्ड बैंक के द्वारा, प्लस डब्ल्यू एच ओ का सपोर्ट है। उसके बाद जिनेवा जो कन्वेंशन है ना, वहीं से डराइव किया गया है वॉर क्राइम और जीनोसाइड का जो डेफिनेशन है वो यहीं से किया गया, याद रखिएगा। उसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है Indo Pacific trilateral development cooperation fund हुआ, इसमें तीन देश कौन कौन है? Indo Pacific trilateral development fund जो आया उसमें इंडिया है, फ्रांस है, ऑस्ट्रेलिया है। उसके अलावा, अ, फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरी फंड की बात करते हैं, ये वर्ल्ड बैंक, उसको ये तो दोबारा लिख दिया मैंने, ठीक है ना। उसके अलावा demise of former Soviet president Mikhail Gorbachev, ये 1991 में जो कोलैप्स हुआ ना, ये इन्हीं के समय में हुआ। इनको इंदिरा गांधी पीस प्राइज भी मिला है, याद रखिएगा। उसके बाद कौन, तो याद रखें इसमें क्या-क्या याद रखना है, सब कुछ याद रखना है क्योंकि बहुत कम चीज छाट छाट के कराया गया है। अब चलिए इकॉनमी करते हैं। पीएम गति शक्ति, पीएम गति शक्ति, गति शक्ति का क्या है? नेशनल मास्टर प्लान है, मास्टर प्लान है क्या फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग, ठीक है ना। और इसके अंदर कई सारे प्रोग्राम जो किए जाते हैं, तो बहुत सारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोग्राम है ना उसको साइमल्टेनियस किया गया। ऐसा नहीं है कि एक, एक बिल्कुल अलग प्रोग्राम है, नहीं, जो पहले से प्रोग्राम चल गया था उसको एक साथ बस कर दिया गया है। उसके बाद एक चीज़ पूछा जा सकता है भाई, नेशनल रेल प्लान बनाया गया है, नेशनल रेल प्लान ये कब के लिए, कब जो एकदम फ्यूचर रेडी रेलवे सिस्टम कब बन जाएगा? 2030 में। भाई बिल्कुल ग्रीन रेलवे बनाने की बात की है, बहुत कुछ इसमें है, क्लियर ना, इतना कोई दिक्कत नहीं ना। उसके अलावा the logistics edge across different state index, LEADS index जो बोलते हैं, इसमें यहाँ पे इम्प्रूवमेंट की बात की गई है। और जो 2018 में, अब सिंपल एक तो याद रखना है, लीड्स का इंडेक्स जो होता है, लीड्स सबसे पहले रिपोर्ट देता कौन है? वर्ल्ड बैंक देता है, वर्ल्ड बैंक देता है, याद रखना है, ठीक है। Second most sought after manufacturing destination of the world in the global manufacturing risk index. देखो इंडिया के बारे में बोला जाता है कि ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स में इंडिया का सेकेंड रैंकिंग आया है, क्यूजमैन एंड वेकफील्ड ने निकाला, ये हम लोग एडुटेरिया में भी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अगर सेकेंड लार्जेस्ट टेलीकम्युनिकेशन यूनि इकोसिस्टम की बात करें तो इंडिया है, इंडिया। अगर बात करें कि हम बात करते हैं ना कि हमारा जो फॉरेन करेंसी है, फॉरेन एसेट है, उसमें सबसे ज़्यादा क्या है? सबसे पहले फॉरेन एसेट है, उसके बाद गोल्ड रिजर्व है, उसके बाद स्पेशल ड्राइंग राइट है आईएमएफ का, उसका रिजर्व पोजीशन है इन आईएमएफ, क्लियर। अब आरबीआई जो मैनेज करता है ना फॉरेक्स रिजर्व, जिसका बात हमने देखा, उसमें कौन कौन सी करेंसी होती है? यूएस डॉलर होती है, यूरो होती है, ब्रिटिश पाउंड होती है, जापानीज येन होती है और चाइनीज युआन होती है, ठीक है। ये याद रखना, जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होते हैं दोनों किस एक्ट के तहत काम करता है? एक आरबीआई एक्ट 1934, एक फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999। फाइनेंस की बात करते हैं तो सेवेंथ शेड्यूल में है, याद हमें पता है। उसके अलावा एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ शेड्यूल में दिया हुआ है। एलेवेंथ शेड्यूल में किसके? पंचायती राज के कैसे फाइनेंस के लिए अब काम करती है, और ट्वेल्थ शेड्यूल में लिखा है कि अर्बन लोकल बॉडी कैसे अपने फाइनेंस को कलेक्ट करने का काम करती है। ये याद देखिए, पार्ट ट्वेल्व में सेंटर और स्टेट के फाइनेंशियल रिलेशनशिप के बारे में दिया है, आर्टिकल दो सौ अड़सठ से दो सौ तिरानवे के बीच। ग्रांट इन एड की बात करें, ग्रांट इन एड में आपसे पूछा है स्टैट्यूटरी ग्रांट किस आर्टिकल में 235 और डिस्क्रिशनरी ग्रांट किस आर्टिकल में दो सौ बिरासी। उसके बाद फाइनेंस कमीशन किस आर्टिकल में 280 और 15 में फाइनेंस कमीशन बने थे, एन के सिंह हेड थे और ग्यारह फोर्टी वन परसेंट स्टेट को दिया जा रहा है।
ठीक है। लिक्विडिटी एडजेसेंट फैसिलिटी मैंने इसलिए लिख दिया क्योंकि इस पर भी टॉपिक है, आप इसको अपने थ्योरी वाला से देख लेना। सीओटी टोकनाइजेशन, इसका मतलब है कार्ड ऑन फाइल, ठीक है ना, कार्ड ऑन फाइल। टोकनाइजेशन का मतलब क्या होता है कि भाई कार्ड डिटेल है ना, तो वो तो आपको प्राइवेट डिटेल है, तो उसको बस एक क्या कर लो, टोकन यानी यूनिक कोड में कन्वर्ट कर लो बस, ठीक है। उसके अलावा ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन निकालते हैं, यूएनडीपी निकालती है। इंडिया की रैंकिंग अभी आई है 132 out of 191। Human development report कौन निकालती है, यूएनडीपी निकालती है। क्या थीम है, uncertain time unsettled lives shaping our future in transforming world. Uncertain time unsettled lives shaping our future in transforming world, ठीक है। गवर्नमेंट का स्कीम है कुछ ताकि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को इम्प्रूव किया जा सके। देखो सबसे पहले सर्व शिक्षा अभियान या right to education, mid day meal education के फील्ड में, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, मॉडल स्कूल स्कीम है। उसके बाद है साक्षर भारत यानी एडल्ट एजुकेशन की बात कर रहे हैं। हेल्थ के लिए क्या क्या है, national health mission both rural and urban, Ayushman Bharat mission है, याद रखिए। जननी सुरक्षा योजना है, ठीक है ना। National vector borne disease control programme है, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना है। उसके अलावा आयुर्वेदा आयुष है, याद रखना है। उसके बाद महात्मा गांधी नरेगा है, स्टार्टअप इंडिया है, स्टैंड अप इंडिया प्रोग्राम है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना है, पीएम कौशल विकास योजना है for holistic skill development, Jan Dhan Yojana है for financial inclusion. Clear. Rajasthan launch किया है, या एक चीज याद रखना कि इंदिरा गांधी अर्बन एम्प्लॉयमेंट, देखो मनरेगा जो था ना रूरल एरिया के लिए था, अर्बन एरिया में पहली बार कुछ ने गारंटी स्कीम बनाया, राजस्थान सरकार ने बनाया, याद रखिएगा। पहले से अर्बन एरिया में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए कौन कौन प्रोग्राम था, एक तो ये वाला याद रखिए, Deendayal Antyodaya national urban livelihood mission, ठीक है ना। इसमें सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पे फोकस किया जा रहा है, स्किल स्किल बढ़ाने पे बात किया जा रहा है। नेक्स्ट है एक है बहुत अच्छा नहीं, PM Svanidhi scheme. PM Svanidhi scheme है ये, स्ट्रीट वेंडर को शुरू में पैसा दे दो और एक बारी जो उसकी कमाई होने लगे तो उससे लेते रहो हर महीने महीने। प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है फॉर न्यू माइक्रो एंटरप्राइज को सेटअप करने में, प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है। उसके बाद economic advisory council to the prime minister of India, इन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज किया है कि इंडिया के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रिजीम के बारे में, ये बस मैंने लिख दिया।
देखो ट्रिप्स जो है, ट्रिप्स मतलब trade related aspects of intellectual property right, ये एक मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव मल्टीलेटरल एग्रीमेंट है ऑन आईपीआर। इसको, इसको सिंक कर सकते हो आप, आप पेरिस कन्वेंशन से, पेरिस कन्वेंशन से याद रख सकते हो। और ये नेगोशिएट कब हुआ था? उरुग्वे राउंड में, याद रख सकते हो। ये बस इतना आपको याद नहीं रखना है। एग्रीड बाय 164 में compulsory licence is allowed under WTO Doha declaration, ठीक है ना। उसके बाद ये कुछ एक्ट है, जैसे डिजाइन के लिए द डिजाइन एक्ट, ट्रेडमार्क के लिए ट्रेडमार्क है, कॉपीराइट के लिए अलग एक्ट है, ये बायोडाइवर्सिटी के लिए बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट, वो बॉडी कौन है जो इसको कंट्रोल करता है? National biodiversity authority. Geographical industry, geographical indicator के लिए जियोग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री, उसके बाद semiconductor integration circuit layout design registry, और एग्रीकल्चर के लिए तो हमें पता ही है। और इसके लिए पेरेंट के लिए controller general of patents design and trademarks, register of copyright, याद रखें कॉपीराइट वाली। उसके बाद कुछ अब रिपोर्ट है उस पर, पहला है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। भाई इंडिया इनोवेशन इंडेक्स तो नीति आयोग निकाल देती है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स क्या है? डब्ल्यू आई पी ओ। क्या है? वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। ये एक और इंस्टीट्यूट के साथ मिलके, अ, अ, निकालती है, लाइक पोर्टुनस इंस्टीट्यूट। और जो हमारा जो कॉरपोरेट पार्टनर है ना सी आई आई, बहुत सारे कॉरपोरेट पार्टनर के साथ मिलके, तो आपको बस, अ, बीफो याद कर लेना है। इंडिया की रैंकिंग है चालीस एक सौ बत्तीस में। थीम क्या है? What is the future of innovation driven growth. WIPO एक यूएन स्पेशलाइज्ड बॉडी है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। उसके बाद नेक्स्ट है PLFS, periodic labour force survey. ये कौन करता है? एनएसओ करता है, नेशनल स्टैटिस्टिक ऑफिसर। मिनिस्ट्री किसमें? Ministry of statistics and programme implementation. Revise rational list of essential medicine, ये कौन निकालती है? Ministry of, uh, health and family welfare. उसके बाद इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली रिलीज किया है world social protection report, world social protection report, ठीक है ना।
ये रीजनल रिपोर्ट है for Asia and Pacific. Simple पूछेगा वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट कौन निकाला? आईएलओ निकाला, याद रखना। उसके अलावा smart solution and inclusive cities award ये कौन देता है भाई? ये ministry of housing and urban affairs देता है। उसके अलावा एक डिक्लेरेशन साइन किया गया, कब? जब पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन टूरिज्म हुआ, ध्यान देना नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन टूरिज्म हुआ, सारे स्टेट के अपने अपने मेंबर आए थे। कहाँ पे हुआ? हिमाचल प्रदेश में हुआ। उसके बाद हिमाचल प्रदेश के कहाँ हुआ? धर्मशाला में हुआ। बाद में धर्मशाला डिक्लेरेशन साइन किया गया, ठीक है। उसके बाद एशियन पाम ऑयल अलायंस है, एशियन पाम ऑयल अलायंस है, ये पांच मेजर पाम ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री का ग्रुप है, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल का। पाम ऑयल में क्या होता है? विटामिन ए और ई मिलती है, फैटी एसिड नहीं मिलती, ये याद रखना है, ठीक है। उसके बाद सिक्योरिटी, सिक्योरिटी से रिलेटेड है कि प्रधानमंत्री कमीशन ने कमीशन किया पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर, ठीक है ना, और क्या नाम है? आईएनएस विक्रांत। और एक पहले से था जिससे हमने खरीदा था, विक्रमादित्य, रसिया से खरीदा था। मिलिट्री एक्सरसाइज देख लीजिए, एक्सरसाइज बोस्तोक, ये मल्टीलेटरल था, ईस्टर्न रसिया में हुआ। एक है ककाडू, ये भी मल्टी बहुत सारे नेशनल आए थे, ऑस्ट्रेलिया में नेवी का एक्सरसाइज था। जी में जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज। पर्वत प्रहार, ये लद्दाख में हुआ, हाई एल्टीट्यूड माउंटेन पे, ये अपने खुद से किए। तेजस, तेजस एक सुपरसोनिक फाइटर जेट है जो कि डिजाइन किया गया है एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के द्वारा under DRDO and HAL, aeronautical development agency under DRDO and Hindustan aeronautics limited. उसके अलावा एक और है very short range air defence system, very short range air defence system missile है जो डीआरडीओ ने टेस्ट किया है, ये मैन पोर्टेबल है, याद रखना। उसके अलावा रोहिणी आर एस टू हंड्रेड की बात करते हैं तो ये two stage rocket climbing to the height of, ऐसा रॉकेट है जो सत्तर किलोमीटर तक चल जाएगी विथ साइंटिफिक पेलोड, पेलोड उस पर थोड़ा बहुत रहेगा। उसके अलावा इंडिया की जो कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है, उन्होंने टीम है जिन्होंने होस्ट किया है सिनर्जी, ठीक है ना। सिनर्जी एक साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज है जो किसके साथ हुआ? सिंगापुर की जो एजेंसी है उसके साथ हुआ। बहुत सारे और कंट्री आते हैं। सिंपल पूछेगा भाई सिनर्जी क्या है? सिनर्जी इंडिया की कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है, उन्होंने होस्ट किया, याद रखना। उसके बाद इन्वायरमेंट का जो बचा, इन्वायरमेंट सोसाइटी और साइंस एंड टेक और कल्चर, ये हम दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलो फिर मिलते हैं, और लाइक ज़रूर करना, आपको पसंद आता तो कमेंट करके बताना कि कैसा लगा और क्या इसमें और एक्स्ट्रा किया जा सकता है। और उसके बाद सब्सक्राइब तो ज़रूर करना, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो, देख लेते हो, बस एक लगेगा सब्सक्राइब करना, ठीक है। और आप Contribute भी कर सकते हो और इस नंबर पे मैसेज करना कोई भी डाउट हो तो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much.